पाँच गाड़ियाँ अगर आपका बजट 10 लाख का है तो आप इन पाँच गाड़ियों को कंसिडर कर सकते हैं। सुपर वैल्यू फॉर मनी गाड़ियाँ एंड आपको दुख दर्द परेशानी भी नहीं देंगी। एंड इस वीडियो में मैं गाड़ियाँ जो बता रहा हूँ वो मैं यूज यूजर के जो यूजेज है उसके हिसाब से गाड़ी बताऊँगा। जिसका यूजेज बहुत ज्यादा है वो इस गाड़ी की तरफ जा सकता है, जिसका यूजेज थोड़ा सा कम है वो इस गाड़ी की तरफ जा सकता है। तो सबसे पहली गाड़ी निकल कर आती है उन लोगों के लिए जिनको चाहिए ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन, उन लोगों को बढ़िया वाला ऑटोमेटिक चाहिए जो बहुत ज्यादा सिटी ट्रैफिक में गाड़ी चलाते हैं। तो ये वाली जो चॉइस है ये उनके लिए बहुत जबरदस्त चॉइस होने वाली है। आंख बंद करके इस गाड़ी को ले सकते हैं। यानी ये गाड़ी निकल कर आती है होंडा अमेज। अब जो होंडा अमेज का जो वी वेरिएंट है वो super value for money variant है। इसमें आपको 1.2 litre four cylinder CVT gear box के साथ मिलता है जो सुपर रिफाइंड है and CVT gear box stop and go traffic में बहुत अच्छा आपको एवरेज निकाल के देगा। ये लगभग आपको लगभग नौ लाख अस्सी नब्बे हजार में, नौ लाख अस्सी हजार में आपको, आपको बेस वेरिएंट, बेस वेरिएंट में आपको सब चीज मिलती है। तो ऐसा नहीं कि आपको बेस वेरिएंट में कुछ भी कमी मिलेगी, आपको बेस वेरिएंट में भर भर के सारी चीजें मिलने वाली है। दूसरी गाड़ी उसकी उनकी बात करते हैं जो लोग सोलो हाईवेज में बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं। तो दूसरी गाड़ी उनके लिए आती है वो आती है ब्रेजा का बेस वेरिएंट, LXI वेरिएंट जो है, क्योंकि उसमें 1.5 लीटर का आपको इंजन मिलता है जो आपको हाई हाईवेज पे अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देगा। एंड अकेली गाड़ी आती है इस पूरे प्राइस सेगमेंट में जो आपको हाईवेज पे एक अच्छा कॉन्फिडेंस देगा, क्योंकि 1.5 लीटर जो इनका हायर गाड़ी में भी आता है, ग्रैंड विटारा में भी आता है, अर्टिगा में भी आता है, एंड आपको ब्रेजा में भी वही सेम इंजन मिल रहा है विद सेम पावर फिगर्स। तो आप डेफिनेटली अगर बहुत ज़्यादा हाईवेज पे ट्रैवल करते हैं एंड आपको हाई स्पीड मेंटेन करनी होती है तो आपको 1.5 लीटर ये कॉन्फिडेंस प्रोवाइड करेगा। एंड आप आफ्टर मार्केट इसमें थोड़े बहुत चेंजेस करवा सकते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल आपको अपने एलॉयज डलवाने हैं या कुछ भी अपनी लाइट अपग्रेड करवानी तो बाहर से करवा सकते हैं। तो आपके लिए LXI वेरिएंट जो है वो मेरे हिसाब से सुपर वैल्यू फॉर मनी रहेगा। काफी अच्छा स्पेस है, हेडरूम भी बहुत अच्छी रहती है, स्टांस भी अच्छी है, तो आपको डेफिनेटली एसयूवी वाली फील आ जाती है। तीसरी जो गाड़ी निकल कर आती है वो उन सभी के लिए आती है जो जिनका ट्रैवल इतना ज्यादा नहीं है, जो अपना बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंट ट्रैवल नहीं करते हैं, जिनको एक अच्छी सॉलिड बिल्ड कार चाहिए विद अच्छे एडवांस फीचर्स एंड उनके लिए सनरूफ हो जाती है मस्ट। तो मैं उनको कहूंगा कि भाई आप नेक्सॉन का जो प्योर एस वेरिएंट है लगभग 10 लाख के प्राइस में वो आ जाता है, उसमें आपको सनरूफ वगैरह सब देखने को मिल जाएगी। एंड देखिए मैं इसलिए कह रहा हूँ कि क्योंकि जो टाटा का जो रिलायबिलिटी है और टाटा की जो मेंटेनेंस है वो थोड़ी हैवी रहती है, तो मैं इसलिए उन लोगों को सजेस्ट कर रहा हूँ जो बहुत ज़्यादा कम ट्रैवल करते हैं, जो गाड़ी अपनी इतनी फ्रीक्वेंट नहीं निकालते हैं, वो टाटा की तरफ जा सकते हैं। जिनका रनिंग बहुत कम है वो डाल सकते हैं, तो इतना आपको दुख दर्द टाटा नहीं देगी। टाटा का एक ओवरऑल एक पर्सपेक्टिव बना हुआ है एंड काफ़ी हद तक मैंने क्योंकि खुद भी ये चीज़ फील करी है कि टाटा के ओनर्स जो हैं वो समस्या से घिरे ही रहते हैं। हो सकता है किसी के साथ कभी समस्या ना आई हो, बट जितनी मेरी लोगों से बात हुई है उसमें काफी लोगों ने मुझे यही बताया है। चौथी गाड़ी जो है वो ऑलराउंडर है, जो हर परफॉर्म हर मामले में सारे बॉक्स चेक चेकमार्क करती है एंड वो निकल आती है मारुति सुजुकी फ्रॉन्क्स का डेल्टा प्लस वेरिएंट। इसमें आपको अच्छी डिजाइनिंग लैंग्वेज देखने को मिल जाती है, अच्छा स्टांस मिल जाता है, आपको बेस वेरिएंट से ही 16 इंच के व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, जिसका जो स्पेयर व्हील है वो भी 16 इंच का मिलता है, तो बहुत अच्छी चीज़ है।
आपको 190 ninety mm ग्राउंड क्लियरेंस मिलती है 1.2 लीटर का फोर्थ सिलेंडर इंजन मिलता है, जो बहुत अच्छी माइलेज फिगर निकालता है। चाहे वो आप हाईवेज पर परफॉर्म करो, चाहे आप शहर में चलाओ तो आप डेफिनेटली अगर एक ऑलराउंडर कार ढूंढ रहे थे बट बस एक कमी है कि इसमें थोड़ी सी आपको हेडरूम की कमी मिलेगी, जिस वजह से आपको अगर आपकी फैमिली में छोटी हाइट के लोग हैं तो आप इसके तरफ़ जा सकते हैं, आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं हो। जो लास्ट कार हमारी लिस्ट में निकल कर आती है, वो निकल कर आती है मारुति सुजुकी डिजायर। एंड बीते बीते कुछ टाइम में ये गाड़ी बहुत ज्यादा चर्चा में रही है, रीजन बीइंग कि ये बन गई है मारुति की पहली कार जो फाइव स्टार लेकर आई है। एंड अगर आप कोई ऐसी कार ढूंढ रहे थे जो सुपर रिलायबल हो, बहुत गजब का माइलेज दे एंड वो मारुति की तरफ से आती हो, क्योंकि उसमें सेफ्टी भी होनी चाहिए, तो आपके लिए बहुत बढ़िया चॉइस रह जाएगी मारुति सुजुकी का डिजायर वाला वेरिएंट। एंड डिजायर का भी कौन सा वेरिएंट, ZXi वेरिएंट, क्योंकि इसमें आपको वो सारी चीजें मिलती हैं, आपको आगे का पूरा सेटअप मिलता है, एलईडी सेटअप वगैरह सब कुछ देखने को मिलता है, बेहतरीन टच स्क्रीन देखने को मिलती है, अच्छा इंटीरियर है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये गाड़ी का जो पीछे का रियर रियर सीट का कंफर्ट है वो अनमैच्ड है इस पूरे सेगमेंट में। एंड आपको अच्छा बूट स्पेस भी मिलता है। एंड ये अकेली बन जाती है मारुति गाड़ी जिसमें आपको एक चाबी में भी अपग्रेड मिल रहा है, क्योंकि इसमें एक अब बूट ओपन करने की भी अलग से आपको एक बटन मिल जाता है। तो ओवरऑल ये बहुत अच्छी गाड़ी है। दस लाख में ये, ये वाली गाड़ी भी आपकी लगभग नौ लाख सत्तर हजार रुपए के ऑन रोड प्राइस में आपको इसका मैनुअल वेरिएंट देखने मिल जाएगा। तो आप डेफिनेटली ZXi की तरफ भी जा सकते हो। तो ये रहेंगी मेरी पांच चॉइस अगर आपका बजट दस लाख के अंदर है। एंड इसके अलावा अगर आप कोई और गाड़ी के बारे में भी जानना चाहते हो तो डेफिनेटली आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट्स पोस्ट कर सकते हैं। टिल देन वीडियो अच्छी लगी तो जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर All About Cars चैनल को। Till then keep smiling, keep rocking and always always drive safe.